Welcome to next exam. आज है 28 अगस्त 2022 और 28 अगस्त 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप पर भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने विनाइल के बैनरों पर प्रतिबंध लगाया है? तो अभी आंध्र प्रदेश सरकार ने विनाइल के बैनरों पर प्रतिबंध लगाया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में आंध्र प्रदेश ने खुद को 2027 तक प्लास्टिक मुक्त बनाने का टारगेट रखा है, इसलिए आंध्र प्रदेश में अब विनाइल के बैनरों की जगह कपड़े के बैनरों का उपयोग किया जाएगा। विनाइल के बैनरों पर वहां पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। अच्छा, आंध्र प्रदेश, तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश की गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। अच्छा, ध्यान रखना, भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। अभी आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में महात्मा गांधी जी की 23 फीट ऊंची भित्ति प्रतिमा का अनावरण विश्वभूषण हरिचंदन ने किया। आंध्र प्रदेश सरकार ने एनआईएसजी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। कृषि अवसंरचना कोष के उपयोग में आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा है। फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट लागू करने का निर्णय आंध्र प्रदेश सरकार ने लिया है। आंध्र प्रदेश की जानवी डोंगेती एएटीसी की सबसे कम उम्र की एनालॉग अंतरिक्ष यात्री बनी है। डीपीआईआईटी द्वारा जारी ease of doing business index 2022 में आंध्र प्रदेश शीर्ष पर रहा है। भारतीय नौसेना का बहुपक्षीय अभ्यास मिलान 2022 विशाखापट्टनम में शुरू हुआ है। आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा एसीबी 14400 नामक एक ऐप लॉन्च किया गया। पूरे देश में फलों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आंध्र प्रदेश है। अच्छा, फलों का सबसे बड़ा उत्पादक आंध्र प्रदेश है। सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक उत्तर प्रदेश है। चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक महाराष्ट्र है और मछलियों का सबसे बड़ा उत्पादक तमिलनाडु है। ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, अभी Skoch state of governance ranking 2021 में आंध्र प्रदेश को पहला स्थान मिला है। अच्छा, आंध्र प्रदेश में कोलेरू लेक है, पापीकोंडा नेशनल पार्क है और श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क है।
इतना आप आंध्र प्रदेश के बारे में याद रखिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला three D printed post office कहाँ बन रहा है? तो ये बेंगलुरु में बन रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये भारत का पहला three D printed post office है। थ्री डी प्रिंटेड टेक्नोलॉजी में नॉर्मल जो कंस्ट्रक्शन होता है उससे कम खर्चा आता है। तो ये पहला three D printed post office Bengaluru में बन रहा है और इसे कौन बना रहा है? एल एन टी बना रहा है। एक्चुअल में अभी पूरे भारत में केवल एल एन टी ही ऐसी कंपनी है जिसके पास थ्री डी प्रिंटिंग तकनीकी है, जो थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक से इस तरह की कंस्ट्रक्शन कर सकती है। तो भारत का पहला three D printed post office Bengaluru में बन रहा है। अब बेंगलुरु तो भारत का अपनी तरह का पहला ब्रेन हेल्थ क्लिनिक अभी बेंगलुरु में शुरू हुआ। एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए समर्पित पहली शाखा बेंगलुरु में खोली है। प्रधानमंत्री मोदी ने बेंगलुरु में बॉस इंडिया के स्मार्ट परिसर का उद्घाटन किया और प्रधानमंत्री मोदी ने बेंगलोर में ही सेंटर ऑफ ब्रेन रिसर्च का उद्घाटन भी किया। तो बेंगलुरु से रिलेटेड अभी इतने क्वेश्चन इंपोर्टेंट हैं, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो अभी जस्टिस यू यू ललित ने भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं जस्टिस यू यू ललित और इन्होंने ही अभी भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। इनका कार्यकाल सिर्फ चौहत्तर दिन का होगा और जब ये रिटायर हो जाएँगे तो पचासवें मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ बनेंगे और इनका कार्यकाल दो साल का होगा। कितना? टू ईयर का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने महेंद्र शाह को अपना एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया है? तो अभी आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने महेंद्र शाह को अपना एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब आईडीएफसी फर्स्ट बैंक इसकी स्थापना कब हुई? 2015 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? बी वैद्यनाथन। कौन है? बी वैद्यनाथन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पूरी दुनिया में अकेले उड़ान भरने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बने हैं? तो अभी मैक रदरफोर्ड पूरी दुनिया में अकेले उड़ान भरने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति बने हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
आप इमेज में देखिए, ये है सत्रह वर्षीय ब्रिटिश पायलट मैक रदरफोर्ड और ये पूरे दुनिया में सबसे कम उम्र के पायलट बन गए हैं जिन्होंने पूरी दुनिया की अकेले उड़ान पूरी की है। इन्होंने 150 दिन में ये रिकॉर्ड बनाया है और पाँच महाद्वीपों के बावन देशों की इन्होंने यात्रा की है। इन्होंने अपनी फ़्लाइट की शुरुआत बुल्गारिया की कैपिटल सोफिया से की थी और वहीं पे अपनी फ़्लाइट को आके वापस उतारा। तो इनका नाम आप याद रखिए, मैक रदरफोर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में बाढ़ से 33 मिलियन लोग प्रभावित हुए हैं? तो पिछले एक दशक में सबसे भयानक बाढ़ अभी पाकिस्तान में आई है। पाकिस्तान में पिछले एक दशक में ऐसी बाढ़ नहीं आई। इस बाढ़ से 33 मिलियन लोग पाकिस्तान में प्रभावित हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है और इसकी वजह से पाकिस्तान ने आपातकाल की घोषणा कर दी है। अब पाकिस्तान तो ये है मैप में पाकिस्तान। पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान की करेंसी क्या है? पाकिस्तानी रुपया। पाकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शहबाज शरीफ। और पाकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अलवी। अच्छा, इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Red Cliff line. Pakistan और अफ़गानिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Durand line. इंडिया और चाइना को डिवाइड करने वाली लाइन को मैकमोहन लाइन कहते हैं। ऐसे यूएस और कनाडा को डिवाइड करने वाली लाइन को फोर्टी नाइन्थ पैरेलल कहते हैं। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को थर्टी एट्थ पैरेलल कहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डिवाइडिंग लाइन है जो आपको याद रखनी है। अभी बाबर आज़म को सितारा ए इम्तियाज़ सम्मान से पाकिस्तान में सम्मानित किया गया। पाकिस्तानी सेना के लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर को क्वेटा में बारहवीं कोर कमांडर के तौर पर नियुक्त किया गया। पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू डीएसपी बनी है मनीषा रोपेटा। और भारत और पाकिस्तान के बीच बैक चैनल वार्ता का नेतृत्व करने वाले सतिंदर लांबा का अभी इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने कब तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करने की घोषणा की है? तो इंडिया ने ज़ीरो एमिशन का लक्ष्य 2070 तक हासिल करने का टारगेट रखा है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। नेट ज़ीरो, नेट ज़ीरो का टारगेट 2070 रखा है इंडिया ने, यानी कि प्रदूषणकारी तथ्यों के उत्सर्जन को ज़ीरो करने का लक्ष्य ये 2070 है इंडिया की तरफ़ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला किसे घोषित किया गया? तो अभी हरिद्वार को भारत का सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नीति आयोग के द्वारा भारत का सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला हरिद्वार को घोषित किया गया है। अच्छा, सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित होने से होता क्या है?
केंद्र सरकार की ओर से तीन करोड़ रुपए अतिरिक्त फंड मिलता है उस ज़िले को। तो हरिद्वार अभी भारत का सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पंद्रहवा एशियाई कप क्रिकेट टूर्नामेंट कहाँ शुरू हुआ है? तो यूएई के दुबई में पंद्रहवा एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट। ये वनडे और टी ट्वेंटी में होता है। वैसे ये जो पंद्रहवा एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट है, ये श्रीलंका में होना था, लेकिन श्रीलंका की आर्थिक स्थिति खराब हो गई और वहाँ पे आर्थिक संकट है, इसलिए अब ये यूएई के दुबई शहर में शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हीरो इलेक्ट्रिक ने बैटरी स्वैपिंग और चार्जिंग सुविधा के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो अभी हीरो इलेक्ट्रिक ने बैटरी स्वैपिंग और चार्जिंग सुविधा के लिए जियो बीपी के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जो हीरो इलेक्ट्रिक के दुपहिया इलेक्ट्रिक वाहन है, उनकी चार्जिंग और उनकी बैटरी की स्वैपिंग के लिए जियो बीपी के साथ समझौता किया है हीरो इलेक्ट्रिक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अबू धाबी मास्टर शतरंज टूर्नामेंट किसने जीता है? तो अभी अर्जुन एरिगेसी ने अबू धाबी मास्टर शतरंज टूर्नामेंट जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इन्होंने डेविड एंटोन गुइजारो को हराकर ये अबू धाबी मास्टर शतरंज टूर्नामेंट जीता है। अच्छा, शतरंज की बात है तो अभी तिहत्तर में शतरंज ग्रैंड मास्टर बने थे भरत सुब्रमण्यम, चौहत्तर में शतरंज ग्रैंड मास्टर बने थे राहुल श्रीवास्तव, पचहत्तर में शतरंज ग्रैंड मास्टर बने थे बे प्रणव और भारत की तेईसवीं महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर बनी प्रियंका नुटक्की। वेस्ले बारबोसा सो ने नॉर्वे शतरंज ब्लिट्ज टूर्नामेंट जीता है। आर प्रज्ञानंद ने डी गुकेश को हराकर प्रतिष्ठित रेकजबिक ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता। अभी शतरंज से रिलेटेड इतने क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। अच्छा, ये जो अबू धाबी मास्टर शतरंज टूर्नामेंट है, ये कौन सा संस्करण है? ये अट्ठाईसवां संस्करण है और ये अर्जुन एरिगेसी ने जीता है। अच्छा, अर्जुन एरिगेसी ये कहाँ के हैं? ये तेलंगाना के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लुसाने डायमंड लीग 2022 जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो नीरज चोपड़ा ने एक और नया रिकॉर्ड बना दिया है। लुसाने डायमंड लीग 2022 जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी नीरज चोपड़ा बन गए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व जल सप्ताह 2022 कब से शुरू हुआ है? तो अभी 23 अगस्त से विश्व जल सप्ताह 2022 शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये 23 अगस्त से 1 सितंबर तक चलेगा। अच्छा, विश्व जल सप्ताह ये दुनिया का ध्यान जल संकट और जल के सतत उपयोग की ओर आकर्षित करने के लिए मनाया जाता है। वैसे ये अगस्त के लास्ट वीक में मनाया जाता है। तो इस बार अगस्त का लास्ट वीक 23 अगस्त से शुरू हुआ है।
इसीलिए ये 23 अगस्त से विश्व जल सप्ताह मनाया जा रहा है। अच्छा, इस बार के विश्व जल सप्ताह की थीम क्या है? इस बार की थीम है seeing the unseen the value of water. क्या है? Seeing the unseen the value of water. Next question है, हाल ही में वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांगजनों के लिए सामाजिक अधिकारिता शिविर कहाँ आयोजित किया गया? तो अभी नागपुर में वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांगजनों के लिए सामाजिक अधिकारिता शिविर आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश उष्णकटिबंधीय चक्रवात मा ऑन की चपेट में आया है? मा ऑन ये चक्रवात का नाम है। तो अभी फिलीपींस इस चक्रवात की चपेट में आया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और इस चक्रवात से देश का मुख्य लुजोन द्वीप क्षतिग्रस्त हुआ है। फिलीपींस का मुख्य द्वीप है लुजोन द्वीप, ये इस चक्रवात से क्षतिग्रस्त हुआ है। अब फिलीपींस, तो ये है मैप में फिलीपींस। फिलीपींस की कैपिटल क्या है? मनीला। फिलीपींस की करेंसी क्या है? फिलीपींस पैसो। और फिलीपींस के प्रेजेंट टाइम पर प्रेसिडेंट कौन है? वोंग वोंग मार्कोस। कौन है? वोंग वोंग मार्कोस। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस देश के कोर्ट ने प्रधानमंत्री को पद से निलंबित कर दिया? तो अभी थाईलैंड के कोर्ट ने थाईलैंड के प्रधानमंत्री प्रयुत चान ओचा को उनके पद से निलंबित कर दिया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ के अनंग ताल को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.